आज के इस video में हम ये जानेंगे कि किसी भी Product ka Price kaise decide किया जाता है। क्योंकि देखिए, अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं, आप कोई भी Product बनाते हैं, इवन अगर आप कोई सर्विस भी देते हैं, तो आपकी सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये रहती है कि उस Product का या सर्विस का Price क्या रखूं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जिनके बेसिस पर उस Product का या सर्विस का Price decide किया जाता है। तो इस video में हम सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इसलिए इस video में आखिर तक मेरे साथ बने रहिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप मेरे साथ जुड़े रहें और आपको मेरी हर आने वाली video मिलती रहे। और बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना ताकि जो भी मैं नई video अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो ये कि आप चाहते क्या हो, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। क्या आपका फोकस जो है वो प्रॉफिट पे है, या क्या आप मार्केट शेयर कैप्चर करना चाहते हो, मार्केट में अपनी जगह बनाना चाहते हो, या आप अपनी एक ब्रांड वैल्यू बनाना चाहते हो, आप क्वालिटी पे फोकस करना चाहते हो। तो अगर आपका फोकस जो है वो प्रॉफिट पे है तो आपको अपने Product ka Price जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा रखना पड़ेगा, ताकि सारे खर्चे निकालने के बाद भी जो है आपका प्रॉफिट मार्जिन जो है थोड़ा सा ज़्यादा रहे। अगर आपका फोकस जो है वो मार्केट शेयर पे है, आप अपना कस्टमर बेस जो है बड़ा करना चाहते हो, तो आपको अपना Price जो है वो थोड़ा कम रखना पड़ेगा। और अगर आपका फोकस जो है अपनी एक ब्रांड वैल्यू बनाने पे है, क्वालिटी पे है, तो आपको अपना Price जो है उसी के अकॉर्डिंग रखना पड़ेगा। आप अपनी Product में जो क्वालिटी दे रहे हैं, जिस लेवल की क्वालिटी दे रहे हैं, तो आपका Price भी आपको उसी के अकॉर्डिंग रखना पड़ेगा, ना कम ना ज़्यादा। दूसरी जो चीज़ है वो ये कि आपको अपना Product बनाने में जो है टोटल कॉस्ट कितनी आ रही है। क्योंकि देखिए, अगर मान लीजिए हम अपने Product ka Price रख देते हैं हंड्रेड, लेकिन उसे बनाने की कॉस्ट आ रही है वन ट्वेंटी, तो इसमें तो हमें बीस रुपये का जो है नुकसान हो जाएगा। तो इसलिए आपको इस चीज़ पर भी ध्यान रखना है कि आप जो Product बना रहे हैं तो पर यूनिट पर आपको जो है टोटल कॉस्ट कितनी आ रही है, जो भी आपकी वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स्ड कॉस्ट, सारी कॉस्ट मिलाकर जो टोटल कॉस्ट है पर यूनिट पे वो कितनी आ रही है। तो आपको हमेशा अपने Product ka Price जो है आपके टोटल कॉस्ट से ज़्यादा ही रखना है, ताकि आप कुछ प्रॉफिट जो है कमा सके, वरना आप नुकसान में जा सकते हो। अधिकतर ऐसा होता है, जो भी ऐसे लोग होते हैं जब कोई ऐसा बिजनेस शुरू कर रहे करते हैं जो कि मार्केट में काफ़ी चल रहा होता है, तो उनके सामने जो एक सबसे कॉमन प्रॉब्लम आती है वो ये कि वो पहले तो सोचते हैं कि हम इस Product को जो है इतने Price में बेच देंगे, लेकिन जब वो उस Product को बनाते हैं फिर उसके बाद जब मार्केट में निकलते हैं तो उन्हें ये पता चलता है कि जितने में उन्होंने ये Product बनाया है उससे कम में तो ये Product बिक रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है लोगों के सामने आ जाती है। इसलिए अगर आप कभी भी कोई नया बिजनेस शुरू करें, कोई भी Product की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करें, तो आपको पहले से ही सारी कैलकुलेशन कर लेनी है कि उस Product को बनाने में आपकी कॉस्ट कितनी आएगी। क्योंकि देखिए, जो भी अलग-अलग मैन्युफैक्चरर होते हैं उन सभी को अलग-अलग कॉस्ट आती है, क्योंकि उनके जो सप्लायर होते हैं, वेंडर होते हैं, और उनका जो, अ, मैन्युफैक्चरिंग सेटअप होता है और उनकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी होती है उसका भी फ़र्क पड़ता है। अगर आप मास प्रोडक्शन करोगे तो आपको पर यूनिट कॉस्ट जो है वो कम आएगी, और अगर आप कम प्रोडक्शन करोगे तो आपको जो है पर यूनिट कॉस्ट जो है वो थोड़ी ज़्यादा पड़ेगी। तो इस चीज़ का भी फ़र्क पड़ता है। तो आपको ये देखना है कि जो भी Product आप बनाओगे तो उसकी जो टोटल कॉस्ट है, आपको हमेशा उसका प्राइस उससे ज़्यादा रखना है और ये चीज़ आपको पहले से ही कैलकुलेट कर लेनी है, क्योंकि बाद में अगर मान लो आपने कोई Product बना लिया और उसके बाद आपको ये पता चल रहा है कि ये Product तो इससे कम में बिक रहा है, तो फिर आप क्या करोगे, उसमें तो फिर आपका नुकसान होगा। इसलिए हमेशा कभी भी मैन्युफैक्चरिंग अगर स्टार्ट करो तो पूरी कैलकुलेशन पहले से ही करके रखो। तीसरी जो चीज़ है वो है कंपटीशन, कि जो भी Product आप बना रहे हैं उसमें मार्केट में आपका कंपटीशन कितना है। क्योंकि देखिए आजकल आप चाहे कोई भी Product बना लो, उसे बनाने वाले बहुत सारे लोग होते हैं, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो उस Product को किस प्राइस पर दे रहे हैं, तो उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको अपना प्राइस जो है थोड़ा सा कम ज़्यादा रखना है। और देखिए अगर आप नए नए मार्केट में आए तो आपको अपना प्राइस जो है थोड़ा सा कम ही रखना होगा, क्योंकि उस समय आपकी मार्केट में कोई भी अभी पहचान नहीं है, कोई ब्रांड वैल्यू नहीं है, इसलिए आपका Product अगर थोड़ा सा सस्ता होगा तभी जो है लोग आपका Product खरीदेंगे। लेकिन अगर आपका Product थोड़ा सा लग्जरी टाइप का है, अगर आपके जो टारगेट कस्टमर है वो एक्सक्लूसिव सेगमेंट के कस्टमर है, तब आपको हमेशा अपने Product का जो प्राइस है वो थोड़ा सा ज़्यादा रखना है, क्योंकि एक्सक्लूसिव सेगमेंट के जो कस्टमर होते हैं वो हमेशा महंगे Product की तरफ भागते हैं, उन्हें वही Product जो है ज़्यादा खरीदना अच्छा लगता है जो थोड़ा ज़्यादा महंगा हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको अपने कंपटीशन को भी देखना पड़ेगा कि आपके कॉम्पिटिटर्स, जो कॉम्पिटिटर्स हैं उन्होंने क्या प्राइस रख रखा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको भी अपना प्राइस जो है वो सेट करना पड़ेगा। अगली जो चीज़ है वो है लीगल रेगुलेशंस, क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके ऊपर जो है सरकार पहले से एक लिमिट सेट कर देती है कि आप इसका प्राइस जो है इस लिमिट से ज़्यादा जो है नहीं रख सकते, तो आपको उसे भी ध्यान में रखना होगा। अगर आपका Product कुछ इस तरह का है जिसके ऊपर अगर गवर्नमेंट ने किसी तरह के रेगुलेशंस बना रखे हैं, उन्होंने एक प्राइस लिमिट सेट कर रखी है, तो आपको उसका भी ध्यान रखना होगा। उससे ज़्यादा आप उसका प्राइस नहीं रख सकते, आपको उस लिमिट के अंदर अंदर ही अपने Product का जो है प्राइस रखना पड़ेगा। अगली जो चीज़ है वो ये कि कुछ Product ऐसे होते हैं जिनका प्राइस आप decide नहीं करते, बल्कि उसका प्राइस मार्केट decide करता है, चाहे वो Product किसी भी company का हो, सबका प्राइस जो है वो एक जैसा होगा। तो बहुत सारे ऐसे Product होते हैं जिनका प्राइस जो है हमेशा सेम रहता है, चाहे वो किसी भी company का हो। तो अगर आप भी उस तरह का कोई Product बनाते हैं तो इसमें उसका प्राइस जो है वो आप जो है decide नहीं करोगे, वो पहले से ही decide रहता है। आपको सिर्फ इस बात का ख्याल रखना है कि जो उस Product का प्राइस है, मार्केट में उसका जो प्राइस चल रहा है, तो उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, उस Product को बनाने की जो टोटल कॉस्ट है, वो आपको हमेशा उस प्राइस से कम रखने की कोशिश करनी है। ऐसा ना हो कि आप उसकी जो है कॉस्ट ही जो है उस प्राइस से ज़्यादा कर दो, तो इसमें फिर आपको काफ़ी नुकसान हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगली जो चीज़ है वो ये कि आपका जो Product है उसकी मार्केट में डिमांड कितनी है, वो लोगों के लिए कितना ज़रूरी है। अगर आपका Product इस तरह का है जिसे अगर आप ज़्यादा प्राइस पर दोगे तो कोई भी नहीं खरीदेगा, क्योंकि वो लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर आपका Product ऐसा है जो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उसका प्राइस अगर आप थोड़ा सा हाई भी रखोगे तब भी लोग उसे खरीदेंगे। तो ये भी एक फैक्टर होता है जो कि आपके प्राइस पे जो है असर डालता है।
आपका जो Product है उसकी मार्केट में डिमांड कितनी है, तो इसके बेसिस पर भी आप अपना प्राइस decide करते हैं। अगली जो चीज़ है वो ये कि अगर आपने कोई इस तरह का Product लॉन्च किया है जो आपके अलावा कोई और नहीं दे रहा, आपका कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है, और जो आपका Product है वो थोड़ा इनोवेटिव टाइप का है, वो मतलब कि नई टेक्नोलॉजी है या कोई भी नए तरह का Product है, तो उसका प्राइस आप शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा हाई रख सकते हैं। क्योंकि कोई भी जब नई चीज़ आती है तो उसका प्राइस हमेशा शुरू में हाई रहता है, फिर बाद में जब बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ जाता है, जब बाद में वो चीज़ थोड़ी पुरानी हो जाती है, उसके बाद उसका प्राइस जो है धीरे धीरे लो हो जाता है। तो अगर आपका कोई इनोवेटिव Product है या आपका Product इस तरह का है जिसमें आपका कंपटीशन नहीं है, आप अकेले ही हैं उस Product को प्रोवाइड करने वाले या उस सर्विस को प्रोवाइड करने वाले, तब आप उसका प्राइस जो है वो थोड़ा सा हाई रख सकते हैं। तो ये तो थी वो सारी चीज़ें जिनके बेसिस पर प्राइस decide किया जाता है। लेकिन अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। मान लीजिए आप एक नए नए एंटरप्रेन्योर है, आपने कोई नया Product लॉन्च किया है और आपका Product जो है वो काफ़ी इनोवेटिव है, आज से पहले उस तरह का Product जो है कभी मार्केट में नहीं आया है, इसलिए आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने उस Product ka Price काफ़ी ज़्यादा हाई रख सकते हैं। लेकिन ये तब सही होगा अगर आपके टारगेट कस्टमर ऐसे हैं जो हाई प्राइस दे सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका Product उन लोगों के लिए जो हाई प्राइस नहीं दे सकते, तब जो है आपका Product चाहे कितना भी इनोवेटिव हो या कितना भी नई टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ हो, तब भी आपको अपने Product ka Price थोड़ा सा कम ही रखना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके टारगेट कस्टमर ऐसे हैं जो कि हाई प्राइस दे सकते हैं, तब आप अपने Product ka Price जो है वो ज़्यादा रख सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी पड़ेगी कि मान लीजिए अगर आपका नया Product है और आपका Product इस तरह का है जिसके लिए आपका जो कस्टमर बेस है वो काफ़ी बड़ा है, अलग-अलग सेगमेंट के लोगों के लिए वो Product है, तो इसमें क्या है कि आप अगर अपने Product ka Price थोड़ा सा कम भी रखोगे तब भी आप ज़्यादा प्रॉफिट कमा लोगे, क्योंकि वो थोड़ा-थोड़ा सा प्रॉफिट अगर आप मिलाओगे तो वो एक बहुत बड़ा प्रॉफिट बन जाएगा। तो इसमें क्या है कि आपको अपने प्राइस जो है थोड़ा सा कम रखना है ताकि जो है आप जो है मार्केट शेयर कैप्चर कर सकें और आपके पास जो है जल्दी जल्दी आपका कस्टमर बेस जो है बड़ा हो सके। लेकिन अगर मान लीजिए आपका कस्टमर बेस जो है बहुत छोटा है, आपका Product इस तरह का है जो कि एक बहुत छोटे से सेगमेंट के लोगों के लिए है, तब आपको अपने Product ka Price थोड़ा सा हाई रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको उन्हीं थोड़े से लोगों से ही जो है ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है। तो ये आपको मतलब खुद सोचना पड़ेगा, आपको अपना दिमाग लगाना है। ये जितनी भी चीज़ें थी, जितने भी फैक्टर्स थे जिनके बेसिस पर प्राइस decide किया जाता है, इन सबको ध्यान में रखकर आपको ये खुद सोचना है कि आप जो भी Product बना रहे हैं या कोई भी सर्विस अगर प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसका प्राइस आपको क्या रखना है, ताकि जो है कस्टमर भी खुश रहे और आप भी खुश रहें। तो ये एक छोटा सा video था प्राइस के ऊपर। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करना और इसे दूसरों के साथ भी शेयर करिए ताकि क्या पता आपके ज़रिए किसी और की भी हेल्प हो जाए। और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आप मेरे साथ जुड़े रहें और आपको मेरी हर आने वाली video मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट video में।